देखिए, ये जो हमारी कहावतें हैं ना, ये बस यूं ही नहीं बनाई गई हैं। एक्चुअली इसमें बहुत ज्ञान है। वो बात और है कि इंसान ये ज्ञान ग्रहण ही नहीं करना चाहता। अब फॉर एग्जाम्पल, एक मयान में दो तलवारें नहीं रह सकती। इन शॉर्ट, आपकी लाइफ में दो महिलाएं नहीं रह सकती। लेकिन ये बात वनराज समझने को तैयार ही नहीं। और जैसी इनकी हरकतें हैं ना, इनका बुरा हाल होने वाला है। इनकी 25वीं साल गिरा के देखो।
खुल गया kavya vanraj का राज। दोनों शादी करने जा रहे हैं, इस बात का पता नंदिनी को चल गया, क्योंकि उसके हाथ लगी है शादी के रजिस्ट्रेशन की वो रसीद जिसमें kavya और वनराज का नाम लिखा है, शादी की तारीख भी लिखी है और ये देखकर नंदिनी शौक में है। इन सारी बातों से अनजान Anupamaa तो अपने पति के साथ दूसरी शादी के लिए सपने देख रही है। जो पहली शादी में नहीं कर पाए थे वो सब इस शादी में करना चाहते हैं।
कि इस शादी में मैं हर एक पल को जीऊंगी। पहली शादी में तो काम में लगी रही, कब मेहंदी लगी सूखी, रंग चढ़ा नहीं चढ़ा, मेहमानों को खाना बनाने और परोसने में कुछ पता ही नहीं चला।
बेचारी कहां जानती है कि वनराज सिर्फ ड्रामा कर रहा है।
यही तो ड्रामा है जिसके लिए पब्लिक हमारा शो देख रही है, because they want to see what drama we give them. और ड्रामा अगर नहीं होगा तो एंटरटेनमेंट कैसे होगा? तो उसमें जब ड्रामा आपको क्रिएट करना होता है तो आपको हर तरह का इमोशन दिखाना पड़ता है, and that is what we are doing.
घर वाले भी बहुत खुश हैं। सबने मिलकर वनराज और Anupamaa को सरप्राइज देने की प्लानिंग कर रखी है। Anupamaa ने अपनी दूसरी शादी की खुशखबरी अपनी सहेली को सुनाई
देखिए शादी के लिए कुछ।
और Anupamaa की खुशी देखकर नंदिनी और ज्यादा दुखी हो गई, क्योंकि वो जानती है कि kavya Anupamaa के साथ कौन सा खेल खेल रही है। मगर kavya तो मानो अब इस घर की बहू ही बन गई हो, वैसे ही इस घर में उसने एंट्री भी ले ली और बा के पैर छूकर आशीर्वाद भी ले लिए और तो और Anupamaa से माफी भी मांगने लगी, जो कुछ उसने किया उसके लिए और जो होने वाला है उसके लिए भी।
मैं क्या करूं? मैं तुम्हारी तरह देवी नहीं हूँ, मैं तो इंसान ही हूँ ना। और इंसानों से
मुंबई से निशी मिश्रा के साथ एबीपी न्यूज रिपोर्ट।
जो भी गलती हो गई उसके लिए भी सॉरी, और आगे जो करने जा रही हूँ ना उसके लिए भी सॉरी।
ये है एबीपी न्यूज़, आपको रखे आगे।